Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज हम लोग इस video में डिस्कस करने वाले हैं Database Management System का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन जिसका नाम है DBMS languages. तो ये video आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है क्योंकि एग्जाम में लैंग्वेजेस से रिलेटेड ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस video में हम लोग देखेंगे कि कितने टाइप की लैंग्वेजेस होती हैं एंड किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि NTA UGC NET 2022 का न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है एंड इस बैच की स्पेशलिटी ये है कि हम सिर्फ 90 डेज में पेपर 1 एंड पेपर 2 का कंप्लीट कोर्स आपको कवर कराएँगे। तो पेपर 2 कंप्यूटर साइंस का कंप्लीट कोर्स की फी है 5000 रुपीज़ एंड इस कंप्लीट कोर्स को एक्सेस करने के लिए आपको डाउनलोड करनी होगी हमारी app that is Global Online. तो यहाँ पे आप लोग लोगो देख सकते हो हमारे ऐप का and this is the only official app we have. तो डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को ऐप में स्टोर सेक्शन में जाकर के कंप्यूटर साइंस सेलेक्ट करना होगा एंड इजीली आप लोग वहाँ से इस कंप्लीट कोर्स को एक्सेस कर सकते हो। तो इसके अलावा आप लोगों का कंप्लीट कोर्स का बेनिफिट ये है कि इसके साथ पेपर 1 का कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम लोग आपको बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराते हैं, जो कि आपको मिलेगा सिर्फ हमारे ऐप Global Online पर। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड हमारा Paid ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला टॉपिक है DBMS languages, ठीक है। तो DBMS में लैंग्वेजेस का यूज क्या होता है सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो लैंग्वेजेस जो होती हैं डेटाबेस में, ठीक है, डेटाबेस में हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट क्वेरीज होती हैं, तो उन क्वेरीज को हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं यूजर के सामने, वो सब चीज़ें इन लैंग्वेजेस के थ्रू हम लोग डिफाइन करते हैं। एंड बेसिकली जो लैंग्वेजेस हैं उनकी हेल्प से हम लोग रीड कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं एंड डेटा को अपडेट कर सकते हैं किसी भी DBMS में से, ठीक है। सो DBMS languages के बेसिकली 4 टाइप्स होते हैं, जिसमें से कि पहला है DDL, DML, DCL and TCL, ठीक है। तो DDL का मतलब होता है data definition language, data definition language, ठीक है। DML का मतलब होता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, मैनिपुलेशन लैंग्वेज, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास DCL। DCL का मतलब होता है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, ठीक है। नेक्स्ट है TCL। सो TCL जो बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, इसका मतलब होता है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, ठीक है। तो पहले तो आप लोगों को इनकी फुल फॉर्म्स पता होनी चाहिए एंड जितनी भी लैंग्वेजेस होती हैं इनको भी सब डिवाइड किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में, ठीक है। तो वन बाय वन अब हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे कि DDL, DML, DCL and TCL जो है ये कैसे काम करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं डीडीएल की, ठीक है, that is data definition language. तो डेफिनेशन का मतलब होता है डिफाइन करना कि डेटाबेस में किस तरह से हम लोग जो है डेटा को डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग कुछ चीज़ों को यूज़ करते हैं जिसमें पहली आती है क्रिएट, ठीक है, ये सब कमांड्स हैं। क्रिएट कमांड के बाद आता है हमारे पास ऑल्टर कमांड, ठीक है, उसके बाद यूज़ करते हैं हम ड्रॉप, उसके बाद आता है ट्रंकेट एंड लास्ट कमांड होती है हमारे पास कमेंट कमांड, ठीक है। सो क्रिएट कमांड के थ्रू क्या कर सकते हैं हम लोग, डेटाबेस को क्रिएट कर सकते हैं, डेटाबेस के डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट से हमारा क्या मतलब है, मान लीजिए कि यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है स्टूडेंट, ठीक है, ये डेटाबेस में टेबल है स्टूडेंट जिसमें कि हमारे पास एंटिटीज हैं नेम, आईडी, ठीक है, मार्क्स और ये सब चीज़ें। तो अगर हमें क्या करना है, इसमें एक और चीज़ को क्रिएट करना है, इस तरह की एंटिटीज़ को अगर क्रिएट करना है तो वहाँ पे क्रिएट कमांड का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, क्रिएट डेटाबेस, ठीक है। तो जैसे डेटाबेस का नाम है यहाँ पे स्टूडेंट, ठीक है, तो क्रिएट डेटाबेस स्टूडेंट। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा ये वाला जो स्टूडेंट नाम का डेटाबेस है ये क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद जैसे हम इसमें आईडी, नेम और ये सब चीज़ें ऐड करनी है, उसके लिए हम लोग अलग से क्वेरी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे हमने लिख दिया क्रिएट डेटाबेस स्टूडेंट, ठीक है, उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं जैसे कि कॉलम नेम, ठीक है, पहला कॉलम हमारे पास क्या होगा, आईडी से रिलेटेड होगा। तो इस तरह से इन चीज़ों को डिफाइन किया जाता है, ठीक है। दूसरा आता है हमारे पास ऑल्टर टेबल, ऑल्टर कमांड, ठीक है। सो इस कमांड की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हम लोग कोई भी न्यू ऑब्जेक्ट को ऐड भी कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर उसको डिलीट भी कर सकते हैं किसी एक, एक कॉलम को, ठीक है। अब जैसे टेबल में यहाँ पे हमारे पास था आईडी, नेम एंड मार्क्स, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, स्टूडेंट के एड्रेस को यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो एड्रेस को ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, ऑल्टर कमांड का यूज करेंगे। या फिर अगर हमें मान लीजिए बीच में से मार्क्स को रिमूव करना है तो उसके लिए भी हम लोग ऑल्टर कमांड का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको, इसके लिए हम लोग कैसे लिखेंगे, ठीक है, इसके लिए लिख सकते हैं alter table student add address, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हमने एड्रेस फील्ड ऐड करनी है। इसके अलावा अगर हम लोग मान लीजिए father's name, mother's name add करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम लोग ऐड मदर्स नेम या फादर्स नेम लिख सकते हैं, ठीक है। ऐड एड्रेस, आगे लिख सकते हैं हम लोग कैरेक्टर वेरिंग, जैसे कि एड्रेस जो है वो 300 वर्ड्स में ही लिखना है, तो ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑल्टर जो है वो यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास third type, that is drop. ठीक है, सो ड्रॉप का मतलब क्या होता है? ड्रॉप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उससे पहले मैं आप लोगों को ट्रंकेट बताती हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। सो ट्रंकेट का मतलब होता है अगर हमें डेटाबेस में जितने भी हमारे पास ऑब्जेक्ट्स हैं, जितने भी डेटा रिकॉर्ड्स हैं, सभी को डिलीट करना है, ठीक है। अब जैसे स्टूडेंट टेबल है, ठीक है, इसमें थी हमारे पास आईडी, नेम, स्टूडेंट्स के मार्क्स, ठीक है, एंड उनके एड्रेस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग ड्रॉप, सॉरी पहले हम लोग ट्रंकेट की बात करते हैं, ठीक है। सो अगर यहाँ पे हम लोग ट्रंकेट यूज करते हैं तो इससे क्या होगा, ये जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी एंटिटीज हैं, ये सब रिमूव हो जाएंगी। टेबल रिमूव नहीं होगा, टेबल स्टूडेंट रहेगा, ठीक है। मान लीजिए इस तरह से है हमारे पास, ठीक है, तो आईडी, नेम, ये सब चीजें यहाँ से रिमूव हो जाएंगी, लेकिन टेबल जो है चाहे खाली रहेगा लेकिन रहेगा जरूर, वो डिलीट नहीं होगा, ठीक है। सो उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है drop. So drop table SQL command is used to delete a database object from the database. ठीक है, किसी एक ऑब्जेक्ट को डिलीट करने के लिए इसको यूज किया जाता है। जैसे कि इसको हम लिख सकते हैं ड्रॉप, ड्रॉप टेबल, आगे टेबल का नेम लिख देंगे स्टूडेंट। तो इस तरह से हम इस टेबल को क्या कर सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। We can even delete the database using the drop command. तो पूरे इस डेटाबेस को ही अगर डिलीट करना है तो हम लोग ड्रॉप को यूज करेंगे, लेकिन अगर हमें इस डेटाबेस के टेबल को डिलीट नहीं करना है, सिर्फ इसकी एंटिटीज को, इसकी फील्ड्स को डिलीट करना है, तो हम लोग यूज करते हैं ट्रंकेट कमांड। तो I hope इन दोनों में डिफरेंस जो है वो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कमेंट की, ठीक है। सो कमेंट जैसे सी लैंग्वेज में होते हैं हमारे पास, वैसे ही यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। जो हमारे पास पहला होता है वो होता है सिंगल लाइन कमेंट। तो उसको हम जैसे इस तरह से लिखेंगे तो उसके आगे कुछ भी स्टेटमेंट लिखेंगे वो एज इट इज हमें रन टाइम पर नजर आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट होता है हमारे पास मल्टी लाइन कमेंट। तो मल्टी लाइन कमेंट को हम इस तरह से बैक स्लैश स्टार से यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं this is multi line comment, ठीक है। उसके बाद इसको क्लोज करेंगे स्टार एंड बैक स्लैश से, ठीक है। तो ये होते हैं मल्टी लाइन कमेंट्स, ठीक है। तो इन चीजों को आपको याद रखना है। तो ये थे हमारे डीडीएल के कमांड्स। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं DML, that is data manipulation language. तो डीडीएल के थ्रू हमने क्या किया, टेबल, पूरे टेबल के साथ काम किया कि कैसे उसको बनाना है, कैसे टेबल को रिमूव करना है। मैनिपुलेशन का मतलब है कि अगर उस टेबल में हमें थोड़े बहुत चेंजेस करने हैं, किसी पर्टिकुलर चीज़ को सेलेक्ट करना है, रिमूव करना है, चेंज करना है, तो वहां पे हम इनको यूज करते हैं, ठीक है। तो डीएमएल में पहली कमांड है हमारे पास सेलेक्ट कमांड, ठीक है। इसके थ्रू क्या करते हैं, it is used to query और फेच सेलेक्टेड फील्ड और कॉलम फ्रॉम अ डेटाबेस टेबल, ठीक है। अब जैसे डेटाबेस में हमारे पास, अगेन हम लोग स्टूडेंट का ही एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। आईडी है, नेम है, ठीक है, स्टूडेंट्स के मार्क्स है एंड उनका एड्रेस है, ठीक है। तो क्या होता है, अगर हम, हमें मान लीजिए नेम को सेलेक्ट करना है तो हम सेलेक्ट कमांड का यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, उसके लिए हम लोग लिखेंगे select name from student table, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जितने भी नेम है वो सब आउटपुट में हमें नजर आ जाएँगे। तो इसके साथ हम लोग कुछ कंडीशंस भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि हम ये लिख सकते हैं कि select name from student where marks is less than equals to 50। तो हम लोगों को अब सिर्फ ऐसे स्टूडेंट्स के नाम यहाँ पे डिस्प्ले होंगे जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स जो हैं वो लेस देन या इक्वल टू हैं 50 के, ठीक है। तो ये है हमारे पास सेलेक्ट कमांड। तो दूसरी कमांड है इंसर्ट कमांड, ठीक है। So insert command in SQL are used to insert data records और rows in the database table, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे कर सकते हैं, इंसर्ट इनटू टेबल का नाम लिख देंगे स्टूडेंट, ठीक है। इसके आगे हमें क्या इंसर्ट करना है, मान लीजिए एड्रेस के बाद हम लोग स्टूडेंट का मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इस तरह से इसको लिख सकते हैं इंसर्ट इनटू स्टूडेंट, ठीक है। आगे लिख देंगे मोबाइल नंबर और जो कुछ भी नंबर यहाँ पे ऐड करना है उसको लिख के सेमी कोलन लगा करके सब चीज़ों को कर देंगे हम क्लोज, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास थर्ड कमांड जिसका नाम है अपडेट कमांड। अपडेट का मतलब होता है किसी चीज़ को चेंज करना। जैसे मान लीजिए किसी स्टूडेंट के पहले मार्क्स 80 हैं, ठीक है, हमें उसे चेंज करना है, अगर उसके मार्क्स बाद में 90 हमने करने हैं तो वहां पे यूज होता है अपडेट, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं अपडेट स्टूडेंट, ठीक है, set marks is equal to 90 where marks is equals to 80। तो जहां पे भी उस स्टूडेंट के मार्क्स 80 थे वहां पे हम उसको 90 कर देंगे। तो इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पे तो मैं आप लोगों को रैंडम नंबर्स और रैंडम examples दे रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो एग्जैक्ट इसके न्यूमेरिकल्स हैं उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो ये चीज़ें आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा ईजी हो जाएंगी। नेक्स्ट कमांड आती है हमारे पास डिलीट कमांड, ठीक है। So delete statement in SQL is used to remove one or more rows from the database table, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसके लिए हम लोग लिखेंगे delete from student where marks is less than equals to 50, यानी कि जिस भी स्टूडेंट के मार्क्स 50 से कम है उसको हम लोग यहाँ से रिमूव कर देंगे, ठीक है। या फिर हम ये भी कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि रोल नंबर 3 है स्टूडेंट का, ठीक है, वो स्कूल छोड़कर जा रहे हैं, वो कॉलेज छोड़कर जा रहे हैं, उनको अगर हम इससे रिमूव करना होगा तो हम क्या लिखेंगे, delete from student where roll number या फिर ID is equals to three, तो हमारा सिस्टम उस चीज़ को रिमूव कर देगा, ठीक है। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल बताया जाएगा कि एक स्टूडेंट टेबल है, वहाँ पे फाइव स्टूडेंट्स हैं, लेकिन जो रोल नंबर थ्री है वो फेल हो गया, तो वो स्टूडेंट को स्कूल छोड़ना है, तो हमें उसको रिमूव करना है डेटाबेस से, तो हम कैसे करेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे आप लोगों को ये बेसिक चीज़ें जो हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो समझ आना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये थी हमारी डीएमएल कमांड्स। अब नेक्स्ट आती है हमारे पास डीसीएल कमांड्स। तो डीसीएल का मतलब होता है data control language. So data control language क्या करता है, जितने भी कंट्रोल होते हैं, कंट्रोल होते हैं मतलब कि किस तरह से कौन डेटाबेस को एक्सेस कर सकता है, ये सब चीज़ें जो भी प्रिविलेजेस होती हैं ना, उन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसमें बेसिकली दो चीज़ें यूज़ करते हैं हम लोग, पहली है ग्रांट, ठीक है, एंड दूसरी है रिवोक। तो ग्रांट का मतलब होता है प्रिविलेज देना, ठीक है, रिवोक का मतलब होता है उसको रिमूव करना, उसको वापस ले लेना, ठीक है। तो अब जैसे इसका एक सिंटेक्स मैं आप लोगों को बताती हूँ, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लिखना, सिर्फ आप लोगों को ग्रांट लिखना होता है। इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, ग्रांट सेलेक्ट ऑन स्टूडेंट, ठीक है, टू यूजर वन टू थ्री, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम लोग उसको मेंशन करेंगे तो क्या होगा, ये ग्रांट इस सिस्टम को दे देगा, ठीक है, ये इजीली बता देगा कि क्या ये पर्सन यूजर वन टू थ्री जो मैंने नाम लिया, तो क्या ये उस चीज़ को एक्सेस कर सकता है, इसको हम परमिशन यहाँ पे दे रहे हैं, ठीक है। वैसे ही अगर हम लोग बात करें रिवोक की, ठीक है, सो रिवोक के केस में क्या होता है, रिवोक के केस में हमेशा जो भी ग्रांट में हम लोगों ने किसी एक यूजर को डेटाबेस को एक्सेस करने की परमिशन दी होती है, उस परमिशन को हम लोग वापस ले लेते हैं, ठीक है, उस परमिशन को हम लोग वापस ले लेते हैं। तो इसमें सिंपल लिखते हैं revoke select on student from user one two three, यानी कि यूजर वन टू थ्री को जो भी हमने कमांड दी थी, जो भी हमने ग्रांट दी थी, उस चीज़ को हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, उस चीज़ को अभी हम लोग वापस ले रहे हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट टाइप आता है हमारे पास टीसीएल। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बस आपने टीसीएल के केस में इतना सा याद रखना है कि टीसीएल जो है डीएमएल की कमांड्स के साथ यूज़ किया जाता है, ठीक है। यानी कि हम लोगों ने डीएमएल में जो भी कमांड्स यूज़ की हैं उनके साथ ही इसको हम यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज के हमारे पास दो कमांड्स होती हैं, पहली होती है कमिट, ठीक है, एंड दूसरी होती है रोल बैक। अगेन कमिट का मतलब है किसी को प्रिविलेज देना, रोल बैक का मतलब है वही सब चीज़ें जो भी प्रॉपर्टीज जो भी हमने उसको परमिशंस दी थी उन सब चीज़ों को वापस ले लेना, ठीक है। तो ये है हमारे डीबीएमएस की फोर टाइप के लैंग्वेजेस जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो I hope you understand every concept and thank you so much for watching this video.